नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। आइए आज हम सभी जानते हैं गिलोय की पहचान, गिलोय के फ़ायदे और नुकसान के बारे में। गिलोय बट्टी आप जानते हैं कि एक बेहद ही बेहतरीन औषधि है। क्या आप एक ऐसी जड़ी बूटी की खोज कर रहे हैं जो कि आपकी अधिकांश स्वास्थ्य समस्याओं का इलाज करे? तो आपके लिए गिलोय से बेहतर दूसरा कोई विकल्प नहीं हो सकता है। यह आपको एक बड़ी संख्या में लाभ प्रदान करता है और इसके कुछ लाभों को निश्चित रूप से आपको अपनी जीवन शैली में अपनाना चाहिए, जिससे कि आपको लाभ होगा। सबसे पहले इसकी पहचान जानना जरूरी है कि कैसे हम इसे पहचानेंगे, क्योंकि बहुत लोग ऐसे हैं जो कि गिलोय के बारे में नहीं जानते हैं। गिलोय आयुर्वेद में मौजूद सबसे महत्वपूर्ण जड़ी बूटियों में से एक है। यह भारतीय टीनोस्पोरा या गुदुची के रूप में जाना जाता है। गिलोय को अक्सर अमृता बुलाया जाता है। यह अमृत के लिए भारतीय नाम है। यह विभिन्न प्रकार के प्रयोजनों और रोगों के इलाज के लिए प्रयोग किया जाता है। हो सकता है आपने गिलोय की बेल देखी हो, लेकिन जानकारी के अभाव में गिलोय की पहचान नहीं कर पाए हों। गिलोय का पौधा एक बेल के रूप में होता है और इसकी पत्तियां पान के पत्ते की तरह होती हैं। जैसा कि हमने पहले ही बताया है कि गिलोय के औषधीय गुण कई प्रकार की बीमारियों को ठीक करने में उपयोग किए जाते हैं। गिलोय के कुछ एक महत्वपूर्ण फायदे हम आपको आज अपनी इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। आइए जानते हैं गिलोय के फायदों के बारे में। गिलोय के प्रयोग से इम्यूनिटी सिस्टम को आप बिल्ड कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। गिलोय का पहला और सबसे महत्वपूर्ण लाभ है रोगों से लड़ने की क्षमता देना। गिलोय में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो कि स्वास्थ्य में सुधार लाते हैं और ख़तरनाक रोगों से लड़ते हैं। गिलोय दोनों गुर्दे और जिगर के विषाक्त पदार्थों को दूर करता है और मुक्त कण को भी बाहर निकालता है, यानी कि फ्री रेडिकल्स को दूर करता है। इन सब के अलावा गिलोय बैक्टीरिया, मूत्र मार्ग में संक्रमण और जिगर की बीमारियों से भी लड़ता है, जो अनेक रोगों का कारण बनते हैं। नियमित रूप से गिलोय जूस का सेवन करने से रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ती है। गिलोय के फायदे डेंगू में भी होते हैं। कैसे करना है उपयोग डेंगू में, ये जानते हैं। गिलोय का एक अन्य बेहतरीन लाभ है कि यह लंबे समय से चले आ रहे ज्वर और रोगों का इलाज करता है, क्योंकि यह प्रकृति में ज्वर नाशक है तो यह जीवन को खतरे में डालने वाली बीमारियों के संकेतों और लक्षणों को कम कर सकता है।
यह आपके रक्त में प्लेटलेट्स की गिनती को बढ़ाता है और डेंगू बुखार के लक्षणों को भी दूर करता है। गिलोय के साथ तुलसी के पत्ते प्लेटलेट्स की गिनती को बढ़ाते हैं और डेंगू से लड़ते हैं। गिलोय के अर्क और शहद को एक साथ मिलाकर पीना मलेरिया में उपयोगी होता है। बुखार के लिए 90 प्रतिशत ayurvedic दवाओं में गिलोय का उपयोग एक अनिवार्य घटक के रूप में होता है। गिलोय के औषधीय गुण पाचन को बेहतर बनाते हैं। बस इसका प्रयोग करना है कैसे, ये हम आपको बता रहे हैं। गिलोय आपके पाचन तंत्र की देखभाल कर सकता है। आधा ग्राम गिलोय पाउडर को कुछ आंवला के साथ नियमित रूप से लें। अच्छे परिणामों को प्राप्त करने के लिए गिलोय का रस छाछ के साथ भी लिया जा सकता है। यह उपाय बवासीर से पीड़ित रोगियों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। संक्षेप में, गिलोय दिमाग को आराम देता है और अपच को रोक सकता है। इसके अलावा यह मधुमेह रोग को भी दूर भगाने का बेहतरीन उपाय है, औषधि है। अगर आप मधुमेह से पीड़ित हैं तो गिलोय निश्चित रूप से आपके लिए प्रभावी होगा। गिलोय एक हाइपोग्लिसेमिक एजेंट के रूप में कार्य करता है। यह रक्तचाप और लिपिड के स्तर को कम कर सकता है। यह टाइप टू डायबिटीज़ के इलाज को बहुत आसान बनाता है। मधुमेह रोगियों को नियमित रूप से रक्त शर्करा के उच्च स्तर को कम करने के लिए गिलोय का जूस पीना चाहिए। इसके अलावा आप गिलोय का सेवन मस्तिष्क के टॉनिक के रूप में भी कर सकते हैं। गिलोय भी एक अडाप्टोजेनिक जड़ी बूटी के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। यह दोनों मानसिक तनाव और चिंता को कम करता है। एक उत्कृष्ट स्वास्थ्य टॉनिक बनाने के लिए गिलोय अक्सर अन्य जड़ी बूटियों के साथ मिश्रित किया जाता है। यह स्मृति को बढ़ावा देने और आपका काम पर ध्यान लगाने में मदद करता है। यह मस्तिष्क से सभी विषाक्त पदार्थों को भी साफ कर सकता है। गिलोय की जड़ और फूल से तैयार पाँच एम एल गिलोय के रस का नियमित सेवन एक उत्कृष्ट मस्तिष्क टॉनिक के रूप में समझा जाता है। गिलोय को अक्सर एक बुढ़ापा विरोधी जड़ी बूटी के रूप में जाना जाता है। गिलोय रस के फायदे हैं दमा के इलाज में भी उतने ही कारगर। अस्थमा के कारण छाती में जकड़न, सांस की तकलीफ, खांसी, घबराहट, अन्य सभी रोगों में ऐसी हालत के लिए इलाज मुश्किल हो जाता है। हालाँकि कुछ आसान उपायों से अस्थमा के लक्षणों को कम किया जा सकता है। उनमें से एक उपाय है गिलोय। यह अक्सर अस्थमा के रोगियों के इलाज के लिए विशेषज्ञों द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। गिलोय का रस दमा के इलाज में उपयोगी है। नीम और आंवला के साथ मिला इसका मिश्रण इसे और अधिक प्रभावी बना देता है। इसके अलावा गिलोय के उपयोग से आप गठिया से राहत पा सकते हैं। अगर आप में से कोई वात रोगी गठिया से पीड़ित है तो आपको गिलोय का सेवन करना चाहिए। इसमें सूजन को कम करने के साथ साथ गठिया विरोधी गुण भी होते हैं, जो कि गठिया और जोड़ों में दर्द सहित इसके कई लक्षणों का इलाज करते हैं। गिलोय गाउट को राहत देने के लिए अरंडी के तेल के साथ प्रयोग किया जा सकता है। गठिया के इलाज के लिए यह घी के साथ भी प्रयोग किया जा सकता है। यह रुमेटी गठिया का इलाज करने के लिए अदरक के साथ प्रयोग किया जा सकता है। गिलोय के उपयोग से आपको मिलेगी कामेच्छा में वृद्धि। अगर आपको लगता है कि आप बिस्तर पर अच्छे नहीं हैं तो चिंता की कोई बात नहीं है, आप तुरंत गिलोय का सेवन शुरू कर दें। पुरुषों के लिए भी गिलोय एक वरदान है, क्योंकि गिलोय एक कामोद्दीपक दवा है जिसकी मदद से शरीर में कामेच्छा की वृद्धि होती है। यह सेक्स इच्छा शक्ति को बढ़ाता है। इसके फलस्वरूप आप वैवाहिक सुख अच्छी तरह से भोग सकते हैं। गिलोय जूस के सहारे आप आँखों को भी स्वस्थ रख सकते हैं। गिलोय नेत्र विकारों के इलाज के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। यह आँखों की रोशनी बढ़ा देता है और चश्मे के बिना बेहतर देखने में मदद करता है। भारत के कुछ भागों में लोग गिलोय को आँखों पर उपयोग करते हैं। आप गिलोय को पानी में उबालें, उसको ठंडा करें और फिर आँखों की पलकों पर लगाएँ। आपको निश्चित रूप से एक परिवर्तन दिखाई देगा। गिलोय रस बेनिफिट्स युवा त्वचा के लिए। जी हाँ, आपको अगर फेयर स्किन चाहिए, चवा स्किन चाहिए, इसमें भी फायदेमंद होता है। गिलोय उम्र बढ़ने के लक्षणों के इलाज के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसमें उम्र विरोधी गुण होते हैं जो कि काले धब्बे, मुहासे, बारीक लाइनों और झुर्रियों को कम करते हैं। यह आपकी त्वचा को उज्जवल, युवा और सुंदर रखता है। चेहरे के दाने, झाइयाँ, मुहासे, काले धब्बे पर गिलोय के रस को लगाने से सब त्वचा रोग ठीक हो जाते हैं। इन सब रोगों के अलावा गिलोय और भी कई प्रकार के रोगों में उपयोग किया जाता है। गिलोय त्वचा और लीवर से संबंधित रोगों के इलाज के लिए चीनी के साथ प्रयोग किया जाता है। गिलोय कब्ज के इलाज के लिए गुड़ के साथ प्रयोग किया जाता है। गिलोय के पत्तों को पीसकर एक गिलास छाछ के साथ मिलाकर सुबह सुबह सेवन करने से पीलिया ठीक हो जाता है। इसके अलावा गिलोय के काढ़े में शहद मिलाकर दिन में दो तीन बार पीने से भी पीलिया ठीक हो जाता है। गिलोय के तने को उबालकर बनाए गए काढ़े को ठंडा करके पीने से उल्टी से राहत मिलती है। गिलोय के रस का सेवन करने से दिल की कमजोरी दूर होती है और दिल के रोग भी ठीक हो जाते हैं। गिलोय के रस के सेवन से शरीर में खून की कमी यानी कि एनीमिया दूर होती है। शरीर में जलन से राहत के लिए गिलोय के रस को नीम के पत्तों और आंवला को मिलाकर काढ़ा बना लें और दिन में दो तीन बार इसका सेवन करें। सुबह के समय खाली पेट गिलोय का रस पीना पेट के कीड़ों के इलाज में उपयोगी होता है।
अब जानते हैं कि क्या गिलोय बच्चों के लिए सुरक्षित है। गिलोय पाँच साल की उम्र या इससे ऊपर के बच्चों के लिए सुरक्षित है। हालाँकि गिलोय की खुराक दो सप्ताह से अधिक या बिना ayurvedic डॉक्टर की सलाह के नहीं दी जानी चाहिए। इसके कुछ एक नुकसान भी होते हैं, ज़्यादा आप लेते हैं तो ये भी जान लीजिए, ज़रूरी है। यदि आप मधुमेह की दवाई ले रहे हैं तो बिना डॉक्टर की सलाह के इस जड़ी बूटी का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। गिलोय कब्ज़ और कम रक्त शर्करा की समस्या भी पैदा कर सकता है। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसके इस्तेमाल के लिए अपने डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। यानी कि इन कंडीशंस में अगर आपकी बॉडी है तो आपको बचना चाहिए गिलोय के प्रयोग से विदाउट डॉक्टरी परामर्श के। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए मित्रों। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।